हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। आज हमारे पास है क्लास <coughs> सॉरी क्लास फाइव का असाइनमेंट वन है, जो कि मैथ का होने वाला है और ये बहुत ही सिंपल है, आप इसे चुटकियों में हल कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन सिर्फ बता रहा हूँ, यहाँ आपको आंसर नहीं करवाऊंगा, प्लीज़ नोट, मैं आपको आंसर नहीं करवाऊंगा। तो सभी बच्चे आप आसाम से आ, मतलब आराम से अगर इसको सुनेंगे तो आपको आसानी से ये क्वेश्चन समझ में आएंगे और बहुत ही आसानी से आप इसको करने वाले हैं। मैथ में ये रहने वाला है। हिंदी का वीडियो देखना है तो दूसरा मैंने बना चुका हूँ, हिंदी का वीडियो जाके देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Fill in the blanks 24 plus कितना ऐड करें कि 49 हो जाए। 24 दे रखा है हमें, कितना यहाँ ऐड करना है कि 20 अ, मतलब 24 में कितना यहाँ ऐड करना है कि 49 हो जाए। बहुत ही सिंपल सा रहने वाला है। 24 ये दे रखा है, कितना यहाँ पे ऐड करें भाई कि ये 49 बन जाए। ठीक है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ दी पूछी गई है तो आपको यहाँ पे बतानी है। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं, राइट ट्रू और false in in front of the given statement. ठीक है, आपको यहाँ पे ट्रू और फॉल्स करना है, या तो सही या गलत आपको चुनना है इन दोनों में से एक। ठीक है, जो पहला है, पहला पूछा गया है measure of a right angle is 90 degree. तो मेजर है क्या होता है, क्या 90 डिग्री होता है? जो हमारा समकोण होता है क्या वो 90 डिग्री होता है? यस या नो में आपको जवाब देना है यहाँ पे। A triangle has a six side, क्या ट्रायंगल के सिक्स साइड होते हैं भाई? ये ट्रायंगल है, क्या इसके सिक्स साइड हैं क्या? आपको यस या नो में यानी इसे इस तरीके से जवाब देना है। A cube has a five faces, जो क्यूब होता है क्या उसके फाइव फेसेस होते हैं? ये आपको यहाँ पे जवाब देना है। चलिए complete the given pattern, complete करना है, जो पैटर्न हमें दिया गया है उसको कंप्लीट करना है। यहाँ देखेंगे तो एरो ऊपर है, यहाँ देखेंगे एरो इधर राइट साइड है, यहाँ देखेंगे बॉटम साइड है, यहाँ देखेंगे लेफ्ट साइड है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एरो जो आपको मूव कर रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे है जो एरो बनाना है किस दिशा में रहेगा, उसके आगे भी एक शेप बनाना है, या तो यूं बनेगा या यूं बनेगा, ये तो बनेगा नहीं भाई, या यूं बनेगा। इस तरीके से आपको चूज करना है। बहुत ही सिंपल सा है, नहीं समझ में आता है तो क्वेश्चन आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही, प्लीज़ मुझे क्लियर करो ये चीज़ कैसे होगा, तो वो मैं आपको क्लियर कर दूंगा। चलिए यहाँ एक पैटर्न और दे रखा है, यहाँ पे चार गोले या चार छोटे-छोटे कंचे दे रखे हैं, ठीक है, वो ऊपर है, फिर ये एक जो है अकेला वाला नीचे है, फिर ये राइट को इधर साइड आ गए तो ये इस साइड आ गए, ये इस साइड तो ये इस साइड, ये ऊपर की साइड तो फिर ये इस साइड। तो आपको बताना है कि कौन सा वाला इधर जो पैटर्न है रहने वाला है। बहुत ही सिंपल सा है, आप जवाब, अ, जो है दिमाग लगाएंगे तो जवाब आपको इसी क्वेश्चन में मिल जाएगा। चलिए, Reshma has 24 marbles, she wants to distribute them among her three friends, how many marbles will each friends got? Reshma has 24 marble, how many marbles? 24 marbles. She wants to distribute among her three friends. Three friends है भाई उसके, एक फ्रेंड्स ये रहे, ठीक है, एक फ्रेंड्स ये रहे और एक फ्रेंड्स ये रहे। अब इन तीनों के बीच में उनको मार्बल बांटना है, तो किस तरीके से बांटे कि सबको इक्वल मार्बल मिल जाए। बहुत ही सिंपल सा आपको ये है जो क्वेश्चन दे रखा है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। जो मैंने क्वेश्चन समझाए हैं वो भी बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए फटाफट जाइए और अपना ये क्वेश्चन है जल्दी से पेपर सॉल्व कर दीजिए भाई, अपने टीचर को जल्दी से आंसर भेज दीजिए। उम्मीद करता हूँ इसको समझ के आप अच्छे से कर पाए होंगे और अपने जो आंसर्स हैं बहुत अच्छे से कर पाएंगे। नहीं कोई भी कहीं दिक्कत आती है तो जल्दी से आप मुझे करके बता दीजिए, ठीक है। चलिए टेक केयर, अपना ध्यान रखें और जल्दी से पेपर करके मुझे भेजें।